हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संध्या, स्वागत है आपका Shail ki Rasoi में। आज हम बनाने वाले हैं फ्रेंड्स एक नई रेसिपी। वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा, I hope आपको ज़रूर पसंद आएगा। और अगर आज की रेसिपी पसंद आए फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं। आज हम बना रहे हैं फ्रेंड्स प्रेशर कुकर में चावल। अक्सर लोग सोचते हैं कि प्रेशर कुकर में चावल अच्छे से नहीं बन पाता, लेकिन बहुत अच्छे से बन जाता है फ्रेंड्स। इसको बनाने में आपको ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा और बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। आप ज़्यादा से ज़्यादा चावल भी कुकर में बना सकते हैं, कम से कम भी बना सकते हैं। तो यहाँ मैंने लिया है दो गिलास चावल, आप देख रहे होंगे गिलास का साइज़। तो जब भी आप कुकर में बनाएं तो चावल को आप नाप लें किसी भी चीज़ से, या गिलास से, कप से, कटोरी से नाप के बनाएंगे, मतलब नाप के चावल लेंगे तभी आप पानी फिर नाप के डाल पाएंगे। तो पहले एक बड़ा बर्तन लेंगे, इसमें दोनों गिलास का चावल हम डाल देंगे और इसे हम दो बार अच्छे से एकदम धो लेंगे चावल को। तो कुकर में चावल जब भी बनाएं तो चावल को अच्छे से रगड़ रगड़ के धो लें। तो चलिए पहले इसे हम अच्छे से दो बार धो लेते हैं। अगर किसी को माड़ वाली, जैसे जो चावल बनकर तैयार होती है पकी हुई चावल, तो माड़ वाली किसी को नहीं खाना होता, कई बार डॉक्टर मना किए होते हैं या पसंद नहीं आता, तो फिर अलग बात है। नहीं तो अक्सर लोग आजकल कुकर में ही चावल बनाते हैं क्योंकि ये बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। अगर आप माड़ वाली बना रहे हैं या आप किसी बर्तन, अलग बर्तन में बना रहे हैं तो फिर आपको आधा से एक घंटा टाइम लग जाएगा चावल को बनाने में, और ऐसे बनाएंगे तो बहुत कम टाइम में बनकर ये तैयार हो जाएगा। तो ऐसे चावल को पहले रगड़ रगड़ के अच्छे से धो लें। तो मैं चावल आपको बता दूं फ्रेंड्स, ये चावल एकदम बारीक वाला चावल तो नहीं है, लेकिन उससे हल्का सा, बारीक वाली चावल से हल्का सा मोटा है। सोनम चावल आप नाम सुने होंगे, सोनम चावल का नाम सुने होंगे, तो वही चावल मैंने लिया है। तो चावल को मैंने अच्छे से धो लिया, जो हम डेली यूज में खाते हैं मैं वही चावल को आपको बना के बता रही हूँ। आप बारीक वाला चावल भी बना सकते हैं, मोटा चावल भी बना सकते हैं, आप प्रेशर कुकर में कोई भी चावल बना सकते हैं, कोई भी चावल बहुत अच्छे से बन जाता है। तो चावल को पहले प्रेशर कुकर में हम अच्छे से डाल देंगे और जिस गिलास से हमने चावल लिया है उसी गिलास से हमें इसमें पानी डालना है। तो पूरा चावल मैंने डाल दिया। ये देखिए, अगर आपको ज़्यादा चावल बनाना है तो फिर प्रेशर कुकर आपको थोड़ा सा बड़ा वाला लेना होगा। ये तो तीन लीटर वाला कुकर है, तो ज़्यादा बनाना होगा तो आप पाँच लीटर का कुकर ले लीजिएगा। ऐसे भी इस कुकर में चार गिलास चावल का अच्छे से बन जाता है, जैसे बनने के बाद पूरा ऊपर तक पक के हो जाता है। तो चलिए पानी डाल लेते हैं। तो देखिए उसी गिलास से मैं पानी डाल रही हूँ। तो दो गिलास हमने चावल लिया है फ्रेंड्स, तो इसमें हम डालेंगे टोटल तीन गिलास। तो चलिए एक गिलास मैंने डाल दिया, ये दूसरा गिलास और एक गिलास इसमें हम पानी डालेंगे। मतलब दो गिलास चावल के लिए तीन गिलास हमें पानी डालना है, इससे ज़्यादा नहीं डालना है। ज़्यादा आप डालेंगे तो फिर चावल जो है थोड़ा गीला बन जाएगा, इसीलिए इसमें तीन गिलास डालेंगे। अब इसका ढक्कन लगाएंगे और ढक्कन लगा के हम गैस के ऊपर चढ़ा देंगे।
तो ढक्कन लगा दिया। अब चलिए गैस के ऊपर चढ़ा देते हैं। गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे, हाई नहीं रखेंगे, ना लो नहीं रखेंगे, मीडियम रखेंगे। पहले इसमें एक सीटी हम लगने देते हैं। तो ये देखिए एक सीटी लग गया और दूसरी सीटी जैसे आपको लगे कि आने वाली है तो आपको गैस बंद कर देना है। तो मैंने जब लगा कि दूसरा सीटी अब आने वाला है तो मैंने गैस को बंद कर दिया। कुकर को अपने आप ठंडा होने देंगे, उसे हमें नहीं खोलना है पहले। तो ये देखिए कुकर ठंडा होने के बाद मैंने खोला और ये हमारा चावल एकदम बनकर तैयार हो गया, एकदम अच्छे से पक चुका है। ना ये गीला बना है, ना ये आप सोच रहे होंगे कि चावल अच्छे से नहीं पका होगा, तो ऐसा कोई बात नहीं है, ये बहुत अच्छे से बन गया है। मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ हाथ से, तो अब आपको खुद पता लग जाएगा कि ये एकदम अच्छे से पक चुका है। और आप इसे गर्मा गर्म परोस सकते हैं, लेकिन कुकर ठंडा होने के बाद में ही खोलिएगा, जैसे तुरंत सीटी लगे तो तुरंत नहीं खोलना है कुकर को। तो ये देखिए मैं आपको पास से दिखा रही हूँ फ्रेंड्स। अब इसे मैं एक चम्मच से आपको निकाल के दिखाती हूँ और फिर आपको थाली में भी निकाल के दिखाऊंगी कि किस तरह का हमारा चावल बनकर तैयार हुआ है। ये 10 से 15 मिनट में ये चावल कुकर में बनकर तैयार हो जाता है। तो आप कोई भी चावल बना सकते हैं, मोटा पतला, आपको जो चावल लेना होगा आप ले लीजिएगा, लेकिन तीन गिलास चावल के लिए, दो गिलास चावल के लिए तीन गिलास पानी डालिएगा। तो ये चावल मैंने थोड़ा सा निकाला, मैं आपको हाथ में लेके दिखा रही हूँ फ्रेंड्स। ये देखिए तो चावल जो है एकदम अच्छे से पक चुका है। ये देखिए एकदम अच्छे से पक चुका है ये। तो आपको थोड़ा भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप गैस का फ्लेम मीडियम रखिएगा, दो गिलास चावल के लिए तीन गिलास पानी डालिएगा, एक सीटी पूरा लगने दीजिएगा और दूसरी सीटी जैसे ही आने वाली रहे तो आपको बंद कर देना है गैस को। और ये देखिए मैंने थाली में निकाल लिया है चावल और ये हमारा प्रेशर कुकर में चावल फटाफट बनकर तैयार हो गया। तो I hope आपको ज़रूर पसंद आएगा, आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। अगर आप प्रेशर कुकर में चावल नहीं बनाए हैं तो आप एक बार इस तरह से बनाकर देखिएगा फ्रेंड्स। और अगर आपको आज की ये रेसिपी चावल वाली पसंद आती है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और जो फ्रेंड्स चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा फ्रेंड्स। तो चलिए फिर मुलाकात होगी एक नई रेसिपी के साथ एक।